Equity share market में हर एक पर्सन की एक डिफरेंट ओपिनियन हो सकती है। हमें सभी की ओपिनियन की रिस्पेक्ट करना भी बहुत जरूरी होता है, पर फाइनल वर्डिक्ट हमेशा मार्केट डिसाइड करता है। हमारी ओपिनियन चाहे कुछ भी हो, जो भी मार्केट का डिसीजन होता है उससे ही हमें फाइनल मानना चाहिए। कभी भी मार्केट से फाइट करना या फिर अपने ईगो पे ही ले लेना कि मेरी ओपिनियन के अगेंस्ट में कैसे काम हो सकता है, इस तरीके से मार्केट में लॉन्ग टर्म में काम नहीं चल पाएगा। इस इंपॉर्टेंट लर्निंग के साथ मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C A, C F P, L L B. चलिए शुरू करते हैं आज के एपिसोड का पहला पार्ट जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स के ऊपर नजर डालते हैं। सेंसेक्स 0.03% नेगेटिव, एकदम न्यूट्रल सा रहा। निफ्टी 0.07% पॉजिटिव, आज भी 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर की क्लोजिंग हमें मिल चुकी है। उसी के साथ साथ बैंक निफ्टी की बात करें तो 0.81% नेगेटिव रहा। इतनी अच्छी रैली के बाद थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग आना और 35,000 के आसपास रेजिस्टेंस फेस करना is normal. Mid cap index 0.16% negative रहा। मिड कैप और स्मॉल कैप आज भी स्ट्रांगली हेल्ड कर रहे थे। एडवांस डिक्लाइन रेशियो 900 के आसपास शेयर एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट 861 शेयर डिक्लाइन हुए। अच्छा, क्योंकि आज के दिन ओवरऑल डे न्यूट्रल था, अच्छा एडवांस डिक्लाइन रेशियो हम बोल सकते हैं। सेक्टर्स की बात करें तो मीडिया, आईटी, कंजम्पशन, ऑटो और मेटल्स ने अच्छा बाउंस किया है। मेटल्स ने अभी तो 20 डे मूविंग एवरेज से बाउंस किया है, ये सस्टेन कर पाए या ना कर पाए अलग बात है, पर कभी भी अगर मेटल्स 50 डे मूविंग एवरेज तक पहुंचे तो मीडियम टर्म पोर्टफोलियो का वापस से पार्ट बनाना जरूरी हो जाता है। कल भी हमारी बात हुई थी, आज ही बाउंस मिल गया, पर अभी तो ये शॉर्ट टर्म बाउंस है। असली बाउंस तो अगर मेटल्स हमें by chance 50 day moving average के पास मिले तब तो ऑलमोस्ट लॉटरी ही हमारे लिए हो जाएगा। अगर वीक सेक्टर्स की बात करें तो पीएसयू बैंक, प्राइवेट बैंक के साथ साथ फाइनेंशियल सेक्टर, एनर्जी और इंफ्रा में आज का दिन थोड़ा सा कमजोर रहा। जिस समय में वीडियो बना रहे हैं उस समय यूएस फ्यूचर्स न्यूट्रल हम बोल सकते हैं। विक्स 18.84 पे जा चुका है, मतलब रिसेंटली बात करी जाए ना 2021 का, ये one of the lowest figure है। क्या ये एक्चुअली इतना शांत हो गया है या फिर कोई तूफान के पहले की शांति है? इसके ऊपर हमें रडार रखनी पड़ेगी। अगर आज के दिन के मूवमेंट की बात करें तो ओपनिंग हुई थी 15,291 की, हाई बना 15,293 का, जहां ओपन हुआ वहीं पे हाई बना। पूरे दिन मार्केट जिगजैग जिगजैग करता रहा। लो बना 15,163 का और क्लोजिंग हुई है 15,208 की। ओके ओके क्लोजिंग हम बोल सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, कल ही हमारी बात हुई थी कि 15,300 से लेके 400 की रेंज में प्रॉफिट बुकिंग आना इज नॉर्मल, हमें डरने की बात नहीं होती है। अगर कुछ प्रॉफिट बुकिंग आती है, इंपॉर्टेंट शेयर जिनके अभी रिजल्ट्स भी अच्छा है उनके ऊपर रडार रखना जरूरी हो जाता है। आज के दिन के वॉल्यूम्स प्रीवियस कुछ दिनों के वॉल्यूम से वन ऑफ द लोएस्ट थे, ये भी एक पॉइंट होता है जो हमें रडार पे रखना पड़ेगा। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है F I Is and D I Is action.
आज के दिन एफ I S और डी I S का डेटा अभी तक अपलोड नहीं हुआ है, but I am very sure जब तक ये वीडियो एडिट होगा डेटा आ चुका होगा। आपकी रेफरेंस के लिए मैं यहां पे पंच आउट कर दूंगा। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी। देखिए, कोई भी शेयर बाय करना इज वेरी इजी, पर अगर आपने किसी फ्रेमवर्क के बेसिस पे कोई शेयर बाय किया है तो आपको उसके ऊपर कॉन्फिडेंस होने वाला है। जब तक कॉन्फिडेंस नहीं होगा, हल्के फुल्के शेकआउट में आप हमेशा डर जाओगे। कुछ एग्जांपल देने की कोशिश करता हूं। रिसेंटली अनंत का फंडा में भी सुप्रीम पेट्रो बात हुई थी और सुप्रीम पेट्रो हमेशा बात हुई थी मीडियम टर्म पोर्टफोलियो में। मैंने भी पर्सनली बाय किया था, पर जैसे ही एक दो परसेंट का शेकआउट आया काफी लोगों को डर लगा। आज क्या हुआ, आप इधर चेकआउट कर सकते हो, कंप्लीट ब्लास्ट आ चुका है। इसी तरीके से अभी मेरी दो पर्सनली डेमो ट्रेड थी, एक पॉलीप्लेक्स से रिलेटेड थी और दूसरी थी एग्रोटेक फूड से रिलेटेड। ये दोनों कुछ दिन शांत रह गए, कुछ दिन भी क्या, टोटल तीन दिन शांत रह गए। जो मैंने पर्सनली एंट्री ली थी वहां से तीन दिन शांत रह गए। क्या हुआ, कंप्लीट ब्लास्ट हो चुका है। इससे हमें क्या लर्निंग मिलती है? देखिए, जब तक आपको किसी शेयर पे कोई भी डाउट हो उसमें एंट्री मत लीजिए। जब एक बार आपने एंट्री ले ली तब हल्के फुल्के शेकआउट में हमें डरना नहीं चाहिए, थोड़ा कॉन्फिडेंस तो हमें रखना जरूरी हो जाता है। उसी के साथ साथ कुछ queries even stock in focus के स्टॉक्स के ऊपर आ रही है। एक एग्जांपल लेने की कोशिश करते हैं। कल ही का स्टॉक इन फोकस था बर्जर पेंट्स। हमारी ये बात हुई थी जैसे ही बर्जर पेंट 810 के लेवल को क्रॉस करेगा 815 तक पहुंच सकता है बड़े ही आराम से। उसके बाद 818 और 825 तक के लेवल बहुत ही आराम से ओपन हो जाएंगे जो आज के दिन मीट हो सकते हैं। तीनों ही लेवल आज के दिन मीट हो चुके हैं, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। जैसे ही एक लेवल मीट हो जाता है, स्पेशली अगर किसी शेयर को हम अल्ट्रा शॉर्ट टर्म के लिए यूज करते हैं, हर एक लेवल पे ट्रेल करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। मेरी पर्सनल बात करें तो ये 826 तक पहुंच गए, जितनी हमारी एक्सपेक्टेशंस थी वहां तक ये पहुंच गया। उसके बाद हल्का फुल्का प्रॉफिट बुकिंग आई है। इस पॉइंट को हमेशा ध्यान रखिएगा, लेवल्स के ऊपर काम करना जरूरी है। सपोज करते हैं आज ही बात करते हैं कि बर्जर पेंट सीधा ही 830 पे खुलता तो क्या, तो कुछ भी नहीं, जो हम इस ट्रेड प्लान करने की कोशिश कर रहे थे वो नहीं हो सकती क्योंकि हमारे लेवल्स के ऊपर खुला। या फिर बात करते हैं सपोज करते हैं सीधा खुले 780 पे, तब भी हम कुछ नहीं कर सकते। अगर सही लेवल के आसपास खुले फिर हमें एंट्री मिले, उसी तरीके से इसे यूज करना जरूरी हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है स्टॉक्स इन फोकस। अगर अभी तक आपका डीमैट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा, वरना लगे यूजफुल तो आप ज्वाइन बटन मेंबरशिप भी कंसिडर कर सकते हैं। पहला इंपॉर्टेंट शेयर, एक ऐसा शेयर जिसको हम 400, 430, 450 तीनों लेवल पे ऐड किया और अब ये पहुंच चुका है 480 पे। अगर कल के दिन भी ये 485 के लेवल को क्रॉस करता है तो 495 तक के लेवल बड़े ही आराम से पहुंच सकते हैं। 494 से 495 तक के लेवल बड़े ही आराम से पहुंच सकते हैं। 500 एक छोटा सा रेजिस्टेंस जोन हो सकता है। अगर 500 को क्रॉस करके आने वाले 2 से 3 दिनों में कभी भी ये सस्टेन करे तो अच्छे मोमेंटम के साथ ऊपर जा सकता है। नेक्स्ट और फाइनल इंपॉर्टेंट स्टॉक होने वाला है अमर राजा बैटरीज।
आज के दिन इसमें बल्क डील थी। अगर हम बात करें कल कभी भी ये 735 को क्रॉस करे तो 739 फिर 747 के लेवल्स तक बड़े ही आराम से पहुंच सकता है। हम इसे रडार पर रख सकते हैं, बट इसमें पहली पॉजिटिव कैंडल आने का हमें एटलीस्ट वेट कर देना चाहिए। बट I पर्सनली फील कि इसमें पॉजिटिव कैंडल आने का, स्पेशली जिस तरीके का इसमें फ्रेमवर्क बना है, काफी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस बन चुकी है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है general market trend. General market trend अभी भी अप ट्रेंड में है। Number of volume distribution days का काउंट अभी भी थ्री चल रहा है। उसी के साथ साथ बात करें ना, जब तक मार्केट 15,050 से लेके 150 की रेंज को सस्टेन कर रहा है, एज सच कोई भी दिक्कत की बात नहीं होती है। जब भी कोई डिप आता है, एक ऐसा शेयर जिसके अभी रिसेंटली रिजल्ट्स आए हो, रिजल्ट्स का ड्रामा भी खत्म हो चुका हो, उसके रिजल्ट्स बहुत बेहतरीन आए हो, उनको हमें रडार पर रखना जरूरी होता है। स्पेशली अगर कोई एक अच्छे रिजल्ट वाला शेयर अच्छे लेवल पे मिले तो उसके ऊपर स्पेशल फोकस बनाना और कभी भी डिप मिले तो उसमें ऐड करना जरूरी हो जाता है। अब चलते हैं फाइनल सेक्शन पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट। सबसे पहले कॉल के हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट की बात करें तो 15,500, सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 15,300 और थर्ड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 15,400 पे। अगर ओवरऑल हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट की बात करें ना, ऊपर के लेवल्स पे थोड़ी सी अनवाइंडिंग हुई और ऊपर से लेके थोड़ा नीचे के लेवल पे शिफ्ट हुआ है। अब मेजर रेजिस्टेंस होने वाला है 15,350 से लेके 400 की रेंज, इस लेवल पे गया तो वापस से वहां पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आना ऑलमोस्ट सर्टन हो जाता है। अगर पुट की बात करें तो highest open interest 14,000, second highest open interest 15,000 और थर्ड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 14,500 पे इमीडिएट और मेजर सपोर्ट हमें मिलने वाला है 15,100 के आसपास। पुट कॉल रेशियो की बात करें तो आज हम बात नहीं करेंगे, इसीलिए क्योंकि अब दो दिन में एक्सपायरी, मंथली एक्सपायरी होने वाली है। उसी के साथ साथ इस बार का जो डेटा है वो बहुत ही ज्यादा जल्दी चेंज हो रहा है, इसलिए बहुत ज्यादा पुट कॉल रेशियो पे ध्यान दिया तो हमारे लिए बैकफायर हो सकता है। बैंक निफ्टी की बात करें तो 35,000 का रेजिस्टेंस आने वाला है, 33,500 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है। अब अगर कल के मार्केट की बात करें ना, देखिए कल और परसों, क्योंकि परसों है मंथली एक्सपायरी, वीकली एक्सपायरी, सारी की सारी एक्सपायरी परसों होने वाली है। डेटा काफी जल्दी चेंज हो रहा है, काफी ज्यादा कॉल राइटिंग भी 15,500 से लेके 400 की रेंज में हो रही है। इवन बात करी जाए नीचे के लेवल पे भी पुट राइटिंग हो रही है 15,000 से लेके 15,100 की रेंज में, इसीलिए थोड़ा बहुत ड्रामा हमें ज्यादा मिलने की गुंजाइश है। बाय चांस अगर किसी भी रेंज को तोड़ के ऊपर या नीचे गया तो मोमेंटम क्विक हो सकता है, और बेस्ट तो ये हो जाता है कि बिल्कुल रेंज बाउंड से एक्सपायरी हो जाए तो वहां पे तो दोनों ही ट्रैप हो गए जिन्होंने भी बाय किया। इसीलिए दो दिन थोड़े से ड्रामे वाले हो सकते हैं। कैश के स्टॉक्स पे स्पेशल फोकस कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता कि एक्सपायरी हो नहीं हो, कुछ भी हो, कैश के स्टॉक्स जिस तरीके से काम करते हैं वो करते कंटिन्यू रह सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन क्लिक नहीं किया तो कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस हो जाएगा। उसी के साथ साथ secret of money making batch को अगर कंसिडर नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बहुत ही लिमिटेड सीट्स बची है, आप ही के प्यार का कारण है। Happy investing and I will see you very soon.